बच्छो चले आप अपनी मैस की बुक निकाल लिजे प्लास 4 की मैस की बुक चैप्टर 5 ठीक है आज इसके एक्सेसाइज करेंगे हम 15 एक्सेसाइज 15 ओके देखिए हम मल्टिप्लिकेशन कर रहे थे तो देखिए 156 562 को मल्टिप्लाइ करना है 73 से तो बच्छो जब 2 डिजि से क्या करते हैं हम यहां पर 0 लगाते हैं सबसे पहले इसके बाथ हम क्या करेंगे सेवन से री इसे क्या था इसका पूरे को हमने मुल्टिप्लाइ कर दिया अब इसे क्या करेंगे फिर एड कर देंगे 6 प्लस 06 और 8463194 तो इसका अंसर आगा 41026 ठीक है इसी तरीकी से आप यह सारा का सारा काम करेंगे यहां तक 9 ठीक है और एक चीज और बचो जब किसी भी चीज को 0 से मुल्टिप्लाइ करते हैं तो आंसर ऐता है जीरो ठीक है इसलिए मैंने यहाँ पर अपको बता दिया कि यहां पर एट दिया हुए था है ना यहाँ पर आपको देखना था कि यहाँ पर क्या यहाँ पर 8 नहीं था और यहाँ भी 6 नहीं था तो यहाँ पर क्या है 8 it means कि 8 को हम किस चीज से multiply करें कि 8 आना चाहिए ठीक है क्योंकि हमें तो पता है कि 0 से यहाँ पर तो 0 ही आना है और यहाँ पर 8 ही आना है 8 आने का मतलब यह है कि हम कौन से नमबर से इसको multiply करें कि 8 आए 8, 6, 48 ठीक है इसलिए हमने यहाँ पर 6 लगा दिया इस हिसाब से फिर 6 से हम पूरा multiply कर देंगे इसको पूरा आजाएगा यह box इनोंने ऐसे ही दे दिया है एक्स्ट्रा है फिर 3 से multiply करेंगे तो यह यहाँ पर आजाएगा और इसको हम add कर देंगे और यह हमारा answer आजाएगा इसी तरीके से आपको यह भी करना है ठीक है बच्चों अब इसमें word problem है तो हम word problem को नहीं करेंगे चलिए बच्चों एक चीज और आपको ध्यान लखनी है कि देखिए term related to divisions ठीक है अब देखिए यह 7 है 7 क्या बच्चों divisor है जिससे हम value को divide करते है वो क्या होता है diviser और जिससे हम divide करते हैं वो क्या होता है dividend diviser dividend और जो बच जाता है देखिए कभी-कभी बचता है कभी-कभी नहीं बचता है तो अगर बच जाता है तो उसे क्या बोलते हैं remainder जिससे divide करना है diviser जिससे divide करना है वो dividend बच जाता है remainder और जो हमारा answer आता है divide करने के बाद उसे बोलते हैं quotient ठीक है और इसमें देख लिजे diviser into quotient plus remainder is equal to dividend अगर हमें dividend पता करना है तो हम क्या करेंगे diviser ठीक है diviser ले लेंगे quotient ले लेंगे यानि कि अगर हमें ये पता करना है कि ये क्या आएगा है माल लिजे ये नहीं दिया होता तो हमें कैसे और हमें into quotient इसको multiply करते और remainder को add कर लेते ठीक है बाद में इसको multiply करने के बाद में तो हमारा dividend आ जाएगा तो बच्चो इस चीज़को आपको learn करना है अच्छे से समझ के रखना है एक और इसी तरीकी से एक और एक्जांपल है देखिए 7 क्या है diviser 13 is quotient 5 is remainder तो dividend हमारा क्या आ गया dividend आ गया 96 यही वाला आपको बता दिया गया चलिए next पर चलते है next exercise पर exercise 16 अब देखिए बच्चो आप जब भी किसी भी value को अगर 1 से divide करते हैं तो value वही आ जाती है अगर आप 2 को 1 से divide करेंगे देखिए माल लिजे जैसी कि आप 2 को करते हैं 2 को divide करेंगे 1 से तो क्या आएगा बच्चो 2 ही आ जाएगा ठीक है देखिए माल लिजे 2 को 2 से करते हैं तो क्या आएगा बच्चो 1 आएगा clear किसी भी value को 1 से divide करने पे वही value वापिस आ जाती है अगर हम किसी value को उसी value से divide कर रहे हैं तो answer हमारा 1 आ जाएगा ठीक है इसी तरीके से अगर 0 को divide करने इससे तो answer 0 हो जाता है और इसमें पुछा है कि किस number से हम इसे divide करें कि 207 आ जाए देखिए अगर आप 20493 को इसी से divide कर देंगे 207 से तो आपको ये मिल जाएगा ठीक है अगर हम इसको इसे हमने इससे divide कर दिया तो हमारा ये मिल जाएगा clear जैसे कि मानलीजिये मैं यहाँ पर 4 लिखती हूं divide करती हूं divide by dash कर देती हूं और मुझे मिलता है 2 ठीक है देखो same digit है और ये same digit से ही divide हो रहे है same digit same digit से divide हो रहे है तो इसका अंसर आजाएगा 1 ठीक है the number by which dividend is divided is called divisor ठीक है 24 pencils are divided equally among 6 children 24 pencils को 6 बच्चों में equally बाटा गया तो हरे को कितना मिलेगा 4 pencil clear चलिए next page बढ़े आजाए divide and find question and remainder also verify your answer अब आपको क्या करना है ये सारा आपका homework रहेगा बच्चों ये आपको divide करना है ठीक है और answer निकलना है अब इसमें number 3 पर देखिए find the divisor when dividend 2468 and question is this and remainder is this देखिए अब इसमें पूछा है कि divisor क्या है क्या divisor क्या है तो हम क्या करेंगे quotient और dividend को ये जो हमें dividend मिला है इसको हम इससे divide कर देंगे dividend को quotient से divide कर देंगे तो हमें मिल जाएगा divisor ठीक है next करते है find the dividend dividend पता करना है तो हमें क्या करना होगा देखिए quotient दिया हुआ है divisor दिया है remainder दिया है हम क्या करेंगे कोशन एंड डिवाइजर को मल्टिप्लाय कर देंगे और उसमें रिमेंडर एड कर देंगे इसी तरीके से हम सेम इसे भी करेंगे तो बच्चों आपको यह पूरा कंप्लीट करके रखना है अपकी कॉपी में ठीक है और यहां पर देखे चैक्टर सॉरी एक्स टैन से मल्टिप्लाय करेंगे तो 800 आजाएगा इसी तरीके से सारी कोशन आपको करने है और यह इसमें देवाइज नमबर टू बीडिवाइड इस कॉल्ड डिवाइजर ठीक है यह फॉल्स है अब डिवाइजर निकालना हो तो डिवाइजर मल्टिप्लाय कोशन प्लस इमे मीवbourg आपको हो मुखें थे सारी आपका आपका होंवखreally और यह मὶ इसमें देवाइज मल्स ऊक्तुन प्लस इसमें अब तो यह फाइकने है यह आपको दूरूआ करेंगे थे किवज़ों यह सारी आपका सपारीं में अश्राइगा थैंक यू बच्चो